Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि चाय पीने के बाद आपको कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Pregnancy में आपको चाय का सेवन करना ही नहीं चाहिए, लेकिन अचानक Pregnancy आ जाने से या किसी के कह देने से आप चाय नहीं छोड़ पा रही हो, फिर कुछ लोगों के लिए चाय छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है, इस कारण से वो चाय Pregnancy में भी पीते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, Pregnancy में भी यदि आप चाय का सेवन कर रही हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चाय दो तरह की होती है, एक हर्बल टी और दूसरी non herbal tea. Friends, pregnant होने के बाद भी यदि आप चाय नहीं छोड़ पा रही हैं तो आप कोशिश करें कि आप हर्बल टी का सेवन करें। हर्बल टी में आप ग्रीन टी, लेमन टी या फिर पुदीने वाली चाय या फिर अदरक वाली चाय को शामिल कर सकती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, Pregnancy में आप ब्लैक टी या फिर ब्लैक कॉफ़ी का सेवन ना करें, क्योंकि इसमें कैफीन की मात्रा ज़्यादा होती है और ये आपके गर्भस्थ शिशु के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। इसलिए जहाँ तक हो सके आप हर्बल टी का इस्तेमाल करें, ब्लैक टी या ब्लैक कॉफ़ी का इस्तेमाल ना करें। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आप Pregnancy में जो भी खाती हैं या फिर जो भी पीती हैं, जिस तरह से रहती हैं, जैसा आपका स्वास्थ्य रहता है, उस सारी चीज़ का असर आपके गर्भस्थ शिशु पर पड़ता है। तो Pregnancy में आप जैसा खान पान रखेंगी उसका सीधा असर आपके गर्भस्थ शिशु पर पड़ता है। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि चाय पीने के बाद या पहले आपको कौन सी चीज़ का सेवन नहीं करना है। तो यदि आपने चाय पिया है उसके एक घंटे पहले या एक घंटे बाद तक आपको आयरन वाली चीज़ों का सेवन नहीं करना है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने चाय का सेवन किया है तो उसके एक घंटे पहले या फिर एक घंटे बाद आप आयरन वाली चीज़ों का सेवन ना करें, क्योंकि इससे गर्भस्थ शिशु को परेशानी हो सकती है। फ्रेंड्स, वैसे तो आपकी Pregnancy के बाद डॉक्टर्स के द्वारा अलग से सप्लीमेंट्स आयरन के दिए जाते हैं, जिससे आपके शरीर में या फिर आपके गर्भस्थ शिशु पर आयरन की बिल्कुल कमी ना होने पाए। लेकिन फ्रेंड्स, चाय के एक घंटे पहले या बाद आपको आयरन वाली चीज़ें नहीं लेनी है। आयरन वाली चीज़ें जैसे कि चिकन, मछलियाँ, फलियाँ, मेवे, सब्जियाँ या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें आयरन पाई जाती है, उसका सेवन आप चाय के पहले या बाद ना करें। दोस्तों, आपको अपनी Pregnancy के बाद कैल्शियम वाली चीज़ों का सेवन ज़रूर करना चाहिए, जिससे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी ना होने पाए और आप में और आपके गर्भस्थ शिशु में कैल्शियम बना रहे। दोस्तों, कैल्शियम आपके गर्भस्थ शिशु की हड्डियों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और आपकी भी हड्डियों को मजबूत बनाता है।
आपके शरीर में डेली 200 mg कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है, जिसे आप ब्रेड, रोटी, साबुत बादाम, टोफू इन सारी चीज़ों से ले सकते हैं। दोस्तों, कैल्शियम आप डेयरी प्रोडक्ट से भी ले सकते हैं, जैसे कि दूध, दही, छाछ या फिर मक्खन, इन सारी चीज़ों से भी आपको कैल्शियम बहुत अच्छी मात्रा में मिल जाता है। इसके अलावा आपको अपनी Pregnancy mein विटामिन सी का सेवन करना चाहिए। विटामिन सी आयरन के अवशोषण में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। किसी भी चीज़ से आयरन का अवशोषण बहुत अच्छी तरह से विटामिन सी के कारण आपके शरीर में हो पाता है। दोस्तों, विटामिन सी आपके गर्भस्थ शिशु को गोरा बनाने में भी बहुत हेल्प करता है और चाय के ज़्यादा सेवन से आपके गर्भस्थ शिशु का रंग दब जाता है। इसलिए कैफीन वाली चीज़ों का सेवन कम करें और विटामिन सी का सेवन ज़्यादा करें। दोस्तों, विटामिन सी आपको संतरा, नींबू, आंवला सारे खट्टे फलों से मिल जाता है। इसके अलावा Pregnancy में प्रोटीन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी Pregnancy को सफल बनाने के लिए। इसलिए अपनी Pregnancy में आप प्रोटीन रिच फूड का सेवन ज़रूर करें। प्रोटीन आपको दूध, अंडा, मीट, सोयाबीन से मिल जाता है। दोस्तों, प्रोटीन आपके प्लेसेंटा का विकास करता है, जिससे शिशु का विकास बहुत अच्छी तरह से हो पाता है। मॉर्निंग सिकनेस भी प्रोटीन से नहीं होती है। दोस्तों, 90% गर्भवती महिलाओं में प्रोटीन की कमी देखी गई है। तो फ्रेंड्स, कोशिश करें कि आप अपनी Pregnancy mein chai छोड़ दें या फिर आप चाय नहीं छोड़ पा रही हैं तो हर्बल टी का सेवन करें। उम्मीद है आपको वीडियो में बताई गई बातें यूज़फुल लगी होंगी। अगर यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही डिलीवरी, बेबी केयर और Pregnancy से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे चैनल Deepa Soni dot com को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।